Hello everyone and welcome back to YouTube channel Ashutalks. आज की इस वीडियो में मैं आपको एसेंचर कंपनी की तरफ से आई बहुत ही अच्छी हायरिंग अपॉर्चुनिटी के बारे में बताने वाला हूँ, जहां पे आपको चार पॉइंट पाँच एल पी तक का पैकेज देखने मिल जाता है। तो पूरी डिटेल में हम बात करने वाले हैं इस जॉब रोल अपॉर्चुनिटी के बारे में कि अप्लाई कैसे करना है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, किस तरह से आपको एग्जाम देनी है, सभी चीजें हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। एंड अगर आप चैनल पर न्यू हो, चैनल पर पहली बार आए हो, चैनल को भी SUBSCRIBE करके चैनल के recent video definitely checkout करना। अब चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जॉब रोल अपॉर्चुनिटी आ जाती है D H system and application service associate. तो एक बहुत ही अच्छी हायरिंग अपॉर्चुनिटी आपको देखने मिल जाती है। एक्सपीरियंस की बात कर ली जाए, टोटली फ्रेशर्स के लिए जॉब रोल अपॉर्चुनिटी होने वाली है ये। वन ईयर से ज्यादा आपको एक्सपीरियंस नहीं होना चाहिए। ओके, सैलरी की बात कर ली जाए तो three point four L P आपको नियर अबाउट पैकेज देखने मिल जाता है। अप्रोक्सीमेटली बात की जाए full time job role opportunity होने वाली है। लोकेशन यहाँ पे uh, अभी के लिए बैंगलोर शो हो रही है, लेकिन ऑल ओवर इंडिया आपको लोकेशन मिल सकती है एसेंचर के ऑफिसेज में। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो system and application service associate के आपको जॉब रोल देखने मिल जाती है। आपका वर्क क्या होने वाला है, ऐप एंड क्लाउड इंजीनियरिंग से रिलेटेड होने वाला है। ओके, जहां पे आपको एप्लीकेशन एंड इंफ्रास्ट्रक्चर के इश्यूज रिजॉल्व करने होंगे एंड आइडेंटिफाई करना होगा। Okay, functional, technical and infrastructure issues आपको सॉल्व करने होंगे क्लाइंट्स के लिए। यही बेसिक चीज यहाँ पे दिया गया आपको कि क्या वर्क होने वाला है। Okay, low no code app development, test automation engineering, okay, ये सभी चीजें यहाँ पे आपको देखने मिल जाती है। बात कर ली जाए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, अगर आप B S C, B C A, B B A, B A, B Com, B Voc, B M S, B B S, P F S, B B I, B F, B Ed, okay, इनमें से कोई भी आपने कोर्स किया है तो आप इस अपॉर्चुनिटी के लिए अप्लाई कर सकते हो। एम एस सी में भी non C S I T candidates eligible है, एमकॉम कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। Twenty twenty three pass out batch होने चाहिए आप, ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। फुल टाइम एजुकेशन आपका होना चाहिए और डिस्टेंस लर्निंग बिल्कुल भी कंसिडर नहीं की जाएंगी। एंड यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया है B BTech, M M Tech, M C M S C, M B A candidates यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते। ओके, कोई भी आपका एक्टिव बैकलॉग्स नहीं होना चाहिए, आपने रिलेवेंट डिग्री कंप्लीट की होनी चाहिए पर्टिकुलर टाइम पीरियड में। इलेवन मंथ से ज्यादा आपके पास एक्सपीरियंस नहीं होना चाहिए, यही बेसिक चीजें दी गई है। You are willing to work in business unit services line within the company, ये भी चीज आपको देखने मिल जाती है। अब प्रोसेस की बात कर ली जाए, ओके, तो अगर आप इस अपॉर्चुनिटी के लिए एलिजिबल हो, अगर आप इसमें अप्लाई कर देते हो तो आपको ईमेल से इन्वाइट किया जाएगा ऑनलाइन असेसमेंट के लिए, जहां पे आपको असेसमेंट के सभी डिटेल्स जो है वो सेंड कर दी जाएंगी। उसके बाद आपका मॉक असेसमेंट होने वाला है टेन मिनट्स का, जिस जो कि एक प्रैक्टिस असेसमेंट होने वाला है, जिससे आपके लैपटॉप की कंपैटिबिलिटी चेक हो जाएंगी। उसके बाद एक कॉग्निटिव असेसमेंट होने वाला है जो कि फिफ्टी मिनट्स का टेस्ट होने वाला है। ओके, जहां पे English ability, critical thinking, problem solving and abstract reasoning जो है वो चेक की जाएंगी। ओके, अगर आप कॉग्निटिव असेसमेंट क्लियर कर देते हो तो फाइव टू टेन मिनट में आपका नेक्स्ट राउंड होने वाला है, जो कि टेक्निकल असेसमेंट राउंड होने वाला है। ये कि ये एक ऑप्शनल राउंड है, अगर आप देना चाहते हो तो दे सकते हो, अगर नहीं भी दिया तो भी कोई इश्यू नहीं होता है।
उसके बाद कम्युनिकेशन असेसमेंट होता है, जहां पे आपका इंग्लिश कम्युनिकेशन चेक किया जाता है कि आपके सेंटेंस मास्टरी कितनी है, वोकैब कितनी अच्छी है, इंग्लिश फ्लुएंसी कितनी है, प्रोनाउंसिएशन, ये सभी चीजें चेक की जाएंगी। तो यहाँ पे आपको अप्लाई now का बटन देखने मिल जाता है। सिंपली आपको इस आपको इस अप्लाई now पे क्लिक करना है, I don't have account पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन होने वाला है। इस रजिस्ट्रेशन फॉर्म पे आपको I am not a robot पे क्लिक करके नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद ये जो एप्लीकेशन फॉर्म है ये आपको फिलअप कर देना है। सभी बेसिक सी डिटेल्स पूछी गई है, आपका mail I D, university registration number, contact number, education details आपको देखने मिल जाती है, जॉब लोकेशन देखने मिल जाती है, यही बेसिक चीज आपको देखने मिल जाती है। तो ये फिलअप करना है। साथ ही साथ मेन इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे आपको resume and passport size photo upload करना है। ओके, एंड बाकी जगह यस I agree सभी जगह क्लिक करना है एंड लास्ट में सबमिट ऑप्शन है, वहां पे सबमिट कर देना है। इस तरह से आप इस जॉब रोल अपॉर्चुनिटी के लिए अप्लाई कर सकते हो। काफी अच्छी जॉब रोल अपॉर्चुनिटी है, almost three point five L P A का आपको पैकेज देखने मिल जाता है। तो डेफिनेटली इस अपॉर्चुनिटी को अप्लाई कीजिए। अगर आप एलिजिबल नहीं हो तो अपने फ्रेंड के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए जो इन अपॉर्चुनिटीज में अप्लाई कर सकते हैं। Thank you for watching this YouTube video till the end.